आमादमी पार्टी के सभी विधायकों की तरफ से, दिल्ली की दो करोड जनता की तरफ से, कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंत्री है और उस मुख्यमंत्री का नाम अर्विंद केजरीवाल है। अर्विंद केजरिवाल जी के नितृत्व में हो सकता है कि एक फर्स टाइम पॉलिटिशिन एक राज्य की मुख्यमंत्री बना मैं सरसे पहले दिल्ली के लोक्प्रिय मुख्यमंत्री आमाद्मी पार्टी के नेता मेरे गुरू अर्विंद केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ जिन्होंने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझे भरोसा किया ये सिर्वामाद्मी पार्टी में हो सकता है अर्विंद केजरीवाल जी के नित्रित्व में हो सकता है कि एक first time politician एक राज्य की मुख्यमंत्री बना मैं एक सामान्य परिवार से आती हूँ शायद किसी और पार्टी में होती तो चुनाव की टिकेट भी नहीं मिलती लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने मुझे भरोसा किया मुझे विधायक बनाया मुझे मंत्री बनाया और आज मुख्यमंत्री बनने की जिम्मेदारी दी है मैं खुश हूँ कि अर्विंद केजरीवाल जी ने मुझे इतना भरोसा किया है लेकिन जितना सुख आज मेरे मन में है आज उससे बहुत जादा दुख भी मेरे मन में दुख इसलिए कि दिल्ली के लोकप्रिय मुख्यमंत्री मेरे बड़े भाई अर्विन केजरीवाजी आज इस्तीफा दे रहे हैं मैं आज ये जरूर कहना चाहती हैं आम आदमी पार्टी के सभी विधायकों की तरफ से दिल्ली की दो करोड जन्ता की तरफ से कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंत्री है और उस मुख्यमंत्री का नाम अर्विन केजरीवाज है भार्तिय जन्ता पार्टी ने पिछले दो साल से अर्विंद केजरी वाय जी को परिशान करने की उनके खिलाव शड्यांत रचने की कोई कसर नहीं छोड़ी एक ऐसा आदमी जो अपनी आई आरेस कमिशनर की नौकरी ठुकरा सकता था एक ऐसा आदमी जो एक नई पॉलिटिकल पार्टी से पहली बार चुनार लड़के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकता था ऐसे आदमी पर ऐसे इमानदार आदमी पर भार्तिय जन्ता पार्टी ने भरष्टाचार के आरोप लगाए जोटे केस किये फरजी केस किये अपनी एजनसी एडी को सी बी आइकोन के पीछे छोड़ दिये उनको जोटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा आखिर कर सुप्रीम कोट ने उन्हें जमानत दी और सुप्रीम कोट ने सिर्व उनको जमानत नहीं दी सुप्रीम कोट ने केंदर सरकार के मूँ पे तमाचा मारा उनकी एजनसीज के मूँ पे तमाचा मारा उन्हें कहा कि इनकी एजनसीज केंदर सरकार की एजनसीज एक किंज्रे में पैद कैद तोते की तरह है और अर्विंद केजरीवार जी की गिरफतारी गलत थी अगर अर्विंद केजरी वाल जी की जगा कोई और मुख्यमंत्री होता कोई और नेता होता तो वो दो मिनट नहीं सोचता मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठने के बारे लेकिन अर्विंद केजरी वाल जी ने वो किया जो आज तक इस देश का इतिहास तो छोड़िये, शायद दुनिया की इतिहास में किसी नेता ने ना किया हो, उन्हों ने कहा, कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोट का फैसला काफी नहीं है, मैं जन्ता की अदालत में चाहूंगा, जब दिल्ली की जन्ता मुझे कहेगी, कि हम तुम्हें मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं, जब दिल्ली की जन्ता कहेगी, कि तुम इमानदार हो, तब मैं मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठूँगा, मुझे नहीं लगता कि हमें लोककंत्र के इतिहास में, ऐसा कोई त्याग का उधारन मिलेगा, जो अर्विन केजरिवाजी ने स्टीफा दे दिया है, वो रोने लग गई, उन्होंने कहा कि वो मेरे बेटे की तरह है, उसको इतना परेशान किया है, उसको इतना परेशान किया, जूटे केस लगाए, और बुज़र्ग महिला ने कहा कि मैं घर घर जाओंगी, मैं घर घर अर्विन केजरिवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं, क्यूंकि उन्हें पता है कि अर्विन केजरिवाल ही ऐसे इमानदार मुख्यमंत्री हैं, जिनकी वज़े से उन्हें फ्री बिजली मिलना है, उन्हें पता है कि अगर अर्विन केजरिवाल जैसे इमानदार व्यक्ति मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनको फ्री बजली मिलनी बंद हो जाए उन्हें पता है कि अर्विंद केजरीवार जैसे इमानदार व्यक्ति अगर मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनके बच्चों के सरकारी स्कूल बदहाल हो जाएंगी उनको पता ह कि अगर अर्विन केजरीवाल जी मुख्यमंत्री नहीं रहे तो मुखला क्लिनिक बंद हो जाएगी अर्विन केजरीवाल मुख्यमंत्री नहीं रहे तो दिल्ली में महिलाओं की फ्री बस यात्रा बंद हो जाएगी बुज़र्गों की तीर यात्रा बंद हो जाएगी क्योंक आते हैं और एक इमानदार अर्विंद केजरीवाल है जो दिल्ली के लोगों को इतना कुछ देता है तो दिल्ली के लोग आम आदमी पार्टी के विधायक और मैं अगले कुछ महीनों तक चुनाव तक मुक्यमंत्री होने के नाते अब एक ही उद्वेश से काम करेंगे कि हमें अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुक्यमंत्री बनाना है जब तक मैं इस बड़ी जिम्मेदारी को संभाल रही हूं मेरा एक ही मकसद रहेगा मुझे पता है कि भारतिये जन्ता पार्टी अपने एलजी साहब के तुरू दिल्ली वालों के खिलाफ शडियन मुझे पता है कि वो दिल्ली वालों की फ्री बिजली रोकने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो दिल्ली वालों के हस्पताल में फ्री दवाईयां रोकने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो सरकारी स्कूलों को खराब करने की कोशिश करेंगे तो अगले कुछ महीने पर जब तक ये जिम्मेदारी मेरे पास है, मैं डिल्ली की लोगों की रक्षा करने की कोशिश करूंगी और अर्वन केजरिवाल जी के मार्थ दर्शन में डिल्ली की सरकार चलाऊँ मेरा अपने सभी कारेकर्ताओं से, सभी विधायक साथियों से, डिल्ली के लोगों से बस ए एक बहुत दुक्ष की घड़ी है कि दिल्ली के चहेते मुख्यमंत्री को आज मैं आज इस्तीफा दिया है मैं एक बार फिर अर्विन केज्रिवाल जी का धन्यवाद करती हूं जो उन्होंने मुझे भरोसा दिला मुझे मुझे भरोसा दिखाया और मैं दिल्ली के लोगों की तरफ से फिर से एक बार ये कहूंगी कि वो जल्द ही आने वाले चुनाओं